शोम बार्वर्थ कथा शोम बार के बर्थ में जरूर सुने ये कथा मिलेगी शिव पार्वती की किर्पा शोम बार्वर्थ कथा शोम बार के दिन संकर भगवान को समर्पित होता है आज के दिन भक्त भोले नात को प्रशन करने के लिए विजेश पूजा अर्चना करते हैं कुछ लोग आज के दिन वर्त भी रखते हैं ताकि शिव जी के विशेश किर्पा प्राप्त की जाशके बाबा भोले नात के अशिर्वाद के लिए आप भी शोमबार का वर्त कर रहे हैं तो सियू फार्वति कथा को पढ़कर या सुनकर इस उपवास को पूरा करें शोमबार वर्त की विधी नारत पुरान के अनुशार सोमबार वर्त में विक्ति को प्राता अशनान करके सियू जी को जल और वेल पत्र चढ़ाना चाहिए तथा शियू गौरी की पूजा करनी चाहिए सियू पूजन के बाद सोमबार वर्त कथा शुननी चाहिए इसके बाद केवल एक समय ही भोजन करना चाहिए सधान रूप में सोमबार का वर्त दीन के तिसरे तक होता है मतलब साम तक रखा जाता है शुमबार वर्त तिन परकार का होता है प्रती सुमबार वर्त शुम्य परदोश वर्त और सोला सुमबार का वर्त इन सभी वर्तों के लिए एक ही वीदी होती है शुमबार की वर्त का था एक समय की बात है किसी नगर में एक साहुकार रहता था उसके घर में धन की कोई कमी नहीं थी लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी इस कारण वो बहुत दुखी था पुत्र प्राप्ति के लिए वो पर्तेक शोम वर्बर्त रखता था और पूरी सर्धा के साथ शिव मंदिर जाकर भगवान सिव और पारवती जी की पूझा करता था उसकी भक्ती देखकर एक दिन मा पार्वती परशन हो गई और भगवान सीव से उस सहुकार की मोनकामना पूर्ण करने का आगर किया पारवती जी की इक्चा सुनकर भगवान सीव ने कहा कि हे पारवती इस संसार में हर प्रानी को उसके कर्मों का फल मिलता है और जिसके भाग में जो हो उसे भोगना ही पड़ता है लेकिन पारवती जी ने सहुकार की भक्ति के मान रखने के लिए उसकी मोनकावना पूर्ण करने के इक्चा जताई माता पारवती के आगरा पर शिव जी ने सहुकार को पूत्र प्राप्ति का वर्दान तो दे दिया लेकिन साथी ये भी कहा कि उसके बालक की आयू केवल बार वर्ष होगी माता पार्वती और भागवान सीव की बात्चित को शहुकार सुन रहा था उसे ना तो कोई इस बात की खुसी थी और ना ही दुख हुआ पहले ही भाती सीव जी के पूजा करता रहा कुस्म समय के बाद सहुकार के घर एक पुत्र का जनम हुआ जब वो बाला 11 वर्ष का हुआ तो उसे पढ़ने के लिए कासी भेज दिया गया शहुकार ने पुत्र के मामा को बुला कर उसे बहुत सारा धन दिया और कहा कि तुम इस बाला को कासी विद्या प्राप्ति के लिए ले जाओ और मार्ग में यक कराना जहां वे यक कराओ वहां बरामनों को भोजन कराते और दक्षिना देते हुए जाना दोनों मामा भांजे इसी तरह यक कराते और बरामनों को दान दक्षिना देते कासी की ओड़ चल पड़े रात में एक नगर पड़ा जहां नगर के राजा की कन्या का विवा था लेकिन जिस राजकुमार से उसका विवा होने वाला था हुआ एक आंग से काना था राजकुमार के पीटा ने अपने पुत्र का काना होने की बात को छुपाने के लिए एक चाल सोची सहुकार के पुत्र को देख कर उसके मन में एक बिचार आया उसने सोचा क्यों ना इस लड़के को दूलहा बना कर और राजकुमारी को अपने नगर ले जाऊंगा लड़कों को दूले के बस्तर पेनहा कर राजकुमारी से विवाह कर दिया गया लेकिन सहुकार का पुत्र इमंदार था उसे यह बात का निया संगत नहीं लगी। उसने औसर पाकर राजकुमारी की चुन्नी के पल्ले पर लिखा कि तुम्हारा विवाह तो मेरे साथ हुआ है लेकिन जिस राजकुमार के संग तुम्हें भेजा जाएगा हुआ एक आँख से काना है मैं तो कासी पढ़ने जा रहा हूँ। राजकुमारी ने चुन्नी पर लिखी बाते पड़ी तो उसने अपने माता पिता को ये बात बताई राजा ने अपने पूत्री को विदा नहीं किया जिस से बरात वाफस चली गई दूसरी और सहुकार का लड़का और उसका मामा कासी पहुँचते और वहां जाकर उन्हों है मामा ने कहा कि तुम अंदर जाकर सोजाओ सिव जी के वरदान अनुशार कुछ ही देर में उस बालक के प्रान निकल गए मित्त भांजे को देखकर उसके मामा ने बिलाब सुरू किया सयोग वस वहीं समय सिव जी और माता पारवती उधर से जा रहे थे पारवती ने भग बालक के समिप गय तो वह बोले कि यह उसी सहुकार का पुत्र है जिसे मैंने बारव वर्ष की आयू का बरदान दिया अब इसकी आयू पूरी हो चुकी है लेकिन मित्त भाव से विभोर माता पारवती ने कहा कि हे महादेव आप इस बालक को और आयू देने की किरपा करे अ वो जीवित होने का वर्दान दिया शीव जी की किरपा से ववा लड़का जीवित हो गया दिख्छा समाप्त करके लड़का मामा के साथ अपने नगर की ओचल दिया दोनों चलते हुए उसी नगर में पहुँचे जहां उसका विवा हुआ था उस नगर में भी उन्होंने य इधर शहुकार और उसकी पतिनी भूके प्यासे रहकर बेटे की परतिक्छा कर रहे थे उन्होंने प्राण कर रखा था कि यदि उन्हें अपने बेटे की मिर्तु का समाचार मिला तो वो भी प्राण त्याग कर प्रन्तु अपने बेटे की जीवित होने का समाचार पाकर व मेरे पूत्र की लंबी आयूब परदान की है इसी पर कर कोई सोंबार वर्थ करता है या कथा सुनता है और पढ़ता है उसकी सभी दूखों दूर होते हैं और समस्त मौनुक।